नमस्कार किसान भई राम करें से तमर परताब गवाब लोशलमा सबका स्वागत थे आज किसान भई हम बात करने वाला हूँ अरहर की बुवाई किस महिने से सुरू हो जाती है आज हम किसान भई आपको लेकर आया हूँ अरहर सुलफ सीड्स है काफी वणिया वेराइटी है औ और साथ ही साथ अरहर की पूरी जानकारी देने वाला हूं बुवाई किस महिनम करना है और कीमत इसका मार्केट में क्या है कितना रुपया किलो मिलती है पकने की अवधी क्या है और बीज मात्रा जो है क्या होता है कितने खेत में कितना बीज की बुवाई करना है तो सब कुछ तो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझा हो है, नीचे कमेंडर जरूर करें। अगर किसान भाई हम बात करते हैं अरहर की बुआई का.. तो ऐसा देखा जाता है कोई भी किसान भाई वेराइटी हो। अगर अरहर की बुवाई करना चाहते हैं तो यहां परकिसान पर देखा जाता है कि मौसम के आगमन के नुसार अरहर की बुवाई की जाती है कुछ किसान जून कुछ किसान जुलाई के मौसम में करते हैं यानि कि हमें जो है इसका बारिस का भी थोड़ा एक बार हो जाता है एक बार दो बार यानि मिट्टी में नमी आ जाती है जिससे कि हमारी अरहर जो है अच्छी तरह से जो है उसमें नमी बनी रहे और जमाव ले अच्छा से जो है अंकुरन निकले तो उसके लिए किसान भाई कुछ लोग जो है जून या जुलाई कभी ऐसा भी देखा जाता है जून के लाश्ट में कोई लोग करते हैं कोई जुलाई में करते हैं तो इस तरह से किसान भाई चलता रहता है तो आप जो अपने अनुसार कर सकते हैं जैसे वर्षा के साथ आगमन के साथ साथ जो है आप इसकी वुगाई कर सकते हैं लाश्ट ज तो इसकी कीमत किसान भाई 200 रुपया किलो है , यानि 1 किलो सीड का 200 रुपया है अगर हम किसान भाई बात करते है औरहर की जो भिरायटी होती है कोई भी भिरायटी हो वो कितने दिनी कितने अवधी में पक कर त्यार हो जाती यानि कितने महीने में पूरी तरह से पक जाती है तो यह सब किसान भई क्या है कि कुछ ऐसी भी विराइटी है जो 6 महीने 8 महीने यहां तक कि किसान भई देखा गया है 9 महीने में भी जो है पूरी तरह से पक कर तयार होती है वो हमारे विराइटी उपर निर्भर होता है अगर किसान भाई हम बात करते हैं बीज मात्रा की अगर आप अरहर सुलब है सीड्स का बीज जो है बुवाई करना चाहते हैं तो इसकी मात्रा पांच किलो विगहा यानि एक विगहा में अगर आप अरहर की बुवाई करना चाहते हैं तो पांच किलो का विगहा लगता है किसान भा वीडियो आच करने के लिए वीडियो को लाइक जरूर करें